Hello everyone, Radha ji की kitchen में आप सभी का welcome है। बट आज हम किचन में काम नहीं करेंगे। आज मैं आपको काफ़ी वेस्ट चीज़ों को हम समझ के फेंक देते हैं, उन्हीं को कैसे अच्छे से यूज़ कर सकते हैं वो बताऊंगी। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। यदि आज का वीडियो आपको मेरा अच्छा लगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलना, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, काफ़ी बार जाले वगैरह लेते हैं तो झाड़ू से जाले नहीं आते हैं, मकड़ी अपना घर बना लेती है, हमारे ही घर में अपना घर बना लेती है, जो कि हमें बहुत गंदा लगता है। तो हमें क्या है, ये वाला झाड़ू नहीं लेना जाले वगैरह के लिए। वो मार्केट से यदि हम झाड़ू लेके आते हैं, जाले का हालांकि आसानी से मिल जाता है, पर वो सौ से डेढ़ सौ रुपये के लगभग आता है। तो हम फालतू पैसा वेस्ट क्यों करें। तो क्या करना है कि हमें एक झाड़ू ले लेना है, ये वाला नहीं लेना है जिससे हम नारियल का झाड़ू आता है ना, ये आसानी से सभी के घर में मिल जाता है, क्योंकि इससे पानी वाला झाड़ू जो है लगाया जाता है, तो ये गलता नहीं है, काफ़ी दिनों तक चलता है। तो ये क्या चुभता भी है, इसकी डंडियाँ ऐसी होती हैं जो चुभती हैं, तो इससे क्या होता है जाले जो है अच्छे से आ जाते हैं, तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। देखो हालांकि हम मार्केट से झाड़ू लेके आ सकते हैं, बट हम ही लोग खर्चों की नहीं सोचेंगे, बचत की, तो फिर भाई कौन सोचेगा। लेडीज़ों को तो जो है सोचना पड़ता है। तो मैंने यहाँ झाड़ू ले लिया, एक बड़ा सा आपको डंडा ले लेना है और अब इसको जो है हमें बांधना है। तो बांधना ऐसा नहीं है कि एक गांठ लगा ली और ये बंध गया, ये तरीका जो है बिल्कुल रॉन्ग है वो। इसलिए यदि आप इस तरीके से गांठ लगाओगे तो झाड़ू जो है गिर के आपके ऊपर ही आ जाएगा। तो यहाँ क्या करना है, जैसे मैं कर रही हूँ ना, इस तरीके से दो तीन बार इसको गोल घुमाते जाना है, तीन चार बार, जितना बड़ा आपका धागा हो उतना ले लेना, नाड़ा हो या फिर आप यहाँ चुन्नी वगैरह कपड़ा भी ले सकते हो, तो उसको भी सेम ऐसे ही करना है। और इसमें एक गांठ लगा दी मैंने यहाँ पर, अब इसको ही मोड़ के मैं दूसरी बार भी गांठ लगा दूंगी। ऐसे करके तीन से चार बार आप यहाँ गठान इसमें लगा लेना। इससे झाड़ू जो है हमारा बहुत मजबूत हो जाएगा। फिर जब हम जाले वगैरह निकाल लेंगे ना तो बिल्कुल भी ये गिरेगा नहीं, एकदम सेट हो जाता है। तो इस डंडे को लगाने से, झाड़ू को लगाने से हमारा काम आसान हो जाता है और मार्केट से हमें स्पेशली झाड़ू नहीं लेके आना पड़ता है जाले के लिए। तो यहाँ पर हमारा झाड़ू बंध गया और देख रहे हो मैं इसको गिरा रही हूँ तो ये गिर नहीं रहा है, बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है। एक झाड़ू यहाँ बड़ा सा बनकर तैयार हो गया, वो भी सिर्फ डंडे से। तो अब हमें यहाँ एड़ी उचका के जाले नहीं लेने, सिंपली नॉर्मल सा खड़ा हो जाना और बिल्कुल आप छत के भी जो है जाले यहाँ ले सकते हो। कॉर्नर के साथ साथ छत के भी जाले आसानी से हम यहाँ ले सकते हैं। तो कितना आसान है ना, डेढ़ सौ रुपये अब आज के बाद आप यहाँ खर्च मत करना और डंडा लगा के झाड़ू में इस तरीके से जाले लेना, तो आपके घर के जाले सब आसानी से निकल जाया करेंगे। तो मैंने यहाँ भाई चार साड़ी ले ली जो कि मेरी वेस्ट हो गई है, कुछ फट गई है, कुछ सुकड़ गई है, ठीक है। तो अब साड़ियाँ वेस्ट हुई हैं, इसका मतलब ये थोड़ी हमारी फाल भी वेस्ट हो गई है। फाल जो है बिल्कुल ऐसी की न्यों की तो ही है। तो हम क्या करेंगे, चारों साड़ी में से फाल को जो है निकाल लेंगे, तो साड़ियों का जो है आसन बन जाएगा यहाँ पर। और फाल को हमने यहाँ निकाल लिया सभी साड़ियों में से आसानी से, एक बार से यूं यूं चलते जाना तो आसानी से फाल जो निकल जाती है। ऐसा नहीं है कि एक एक धागा खोल के निकालना है, सिंपली इस तरीके से साड़ियों की चीर निकालते ना फाड़ के, सेम वैसे ही आपको यहाँ फाल निकाल लेनी है। तो अब एक फाल से दूसरी फाल को हमें यहाँ जोड़ देना है, तो इसमें दो गांठ लगा देंगे तो दो गांठ में जो है काफ़ी मजबूत हो जाएगी। ऐसे ही करके आप यहाँ सब साड़ियों की फाल को एक दूसरे से जोड़ देना, तो एक इस तरीके से भी आप गांठ लगा सकते हो कि दोनों फाल को एक साथ रख सकते हो और उसको सिंपली मोड़ के इस तरीके से गांठ इसकी यहाँ गठान लग सकती है। देखा आपने कितना आसान है। तो ये वाली भी लगा सकते हो आप इसमें गठान, या उस तरीके से भी लगा सकते हो। दोनों में से कोई सा भी तरीका जो भी आपको बेस्ट लगे उस तरीके से आप यहाँ गांठ लगा लेना। तो अब मैं आ गई हूँ यहाँ छत पर। तो यहाँ लोहे के पाइप है, जरूरी नहीं है आपके घर में लोहे के पाइप ही हो तो ही होगा। आप क्या करना, किल ठोक लेना। दीवार आती है ना, दीवार वगैरह होगी तो उसमें ईंट में किल ठोक सकते हो, या फिर आपके पास ये वाले पाइप और लोहे के क्या छत पे लगे रहते हैं, तो एक को इधर गांठ लगा दी मैंने, एक को इधर गांठ लगा दी, कुल मिला के मैंने यहाँ रस्सी बना ली। साड़ी की वेस्ट फालों से हमने यहाँ रस्सी बनाकर तैयार कर ली, जो कि काफ़ी बड़ी बन गई। तो इसमें क्या कर सकते हो फ्रेंड्स, अब आप आपके यहाँ कपड़े सुखा सकते हो। मार्केट से हम ये रस्सी लेके आते हैं तो ये भी महंगी आती है, अस्सी नब्बे रुपये, पता नहीं कितने मीटर आती है, कितने रुपए की मीटर आती है, इतना मुझे आइडिया नहीं है। पर हाँ, जो भी मार्केट से लाते हो उसकी बजाय आप यहाँ घर पे फाल से भी जो है रस्सी बना सकते हो और इस पर आप यहाँ कपड़े सुखा सकते हो। पिन वगैरह लगा देना, हवा में कपड़े नहीं उड़ेंगे इस तरीके से। तो, तो हो गया ना इसका कितना अच्छा यूज़। फाल को आज के बाद आप फेंकना मत साड़ी के साथ साथ, ठीक है। अब बारी आती थर्ड टिप्स की, तो वो ये कि हम नए झाड़ू लाते हैं और उनको किसी भी नीचे जगह में घुसाते हैं तो उनके बाल जो है झाड़ू के ख़राब हो जाते हैं और फिर वो ऐसे हो जाते हैं कि उनसे झाड़ू अच्छा बिल्कुल नहीं लगता है। तो अब क्या करना है आपको, ये पुराने झाड़ू हो जाते हैं, इनको आज के बाद फेंकना मत, वो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि है ना इनसे हम बहुत अच्छा यूज़ कर सकते हैं। नए झाड़ू जो है हमारे ख़राब भी नहीं होते और पुराने झाड़ू को हम यहाँ यूज़ में भी ले सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, ये मोजा ले लेना है। ये मोजा ऐसा नहीं है कि नया लेना है, मोजा भी हमें यहाँ पर वेस्ट लेना है। मोजा काफ़ी जल्दी फट जाते हैं, मोजे ऐसे होते हैं जो काफ़ी जल्दी फट जाते हैं, बच्चे बड़े किसी की भी ले लेना है यहाँ पर। तो अब ये झाड़ू के बाल यहाँ मोड़ देंगे और इस तरीके से इसको मोजा पहना लेंगे झाड़ू को। काफ़ी बार हम क्या है कॉर्नर वगैरह में हमारे हाथ नहीं जाते हैं, तो ये झाड़ू जो है पतले आते हैं ये चले जाते हैं, हाथ मोटे होते हैं तो वो नहीं जाते हैं, या फिर किसी किसी के पतले होते हैं तो खैर चले भी जाते होंगे, बट मेरे हाथ काफ़ी मोटे हैं तो <laughs> ये कॉर्नर वगैरह की जगह में नहीं जाते हैं, तो उस जगह क्या झाड़ू चला जाता है। तो मैंने झाड़ू को यहाँ मोजा पहना लिया फ्रेंड्स। अब आपको क्या करना है, फ्रिज वगैरह के नीचे जो भी धूल वगैरह हो जाती है तो आप इसको इस तरीके से निकाल सकते हो। तो अब हमारा जो है नया झाड़ू यहाँ ख़राब भी नहीं हुआ, वरना उसके बाल वगैरह ख़राब हो जाते फिर झाड़ू अच्छे से नहीं लगता। और ये कचरा आप देख रहे हो धूल वगैरह जो है निकल चुकी है, तो इस तरीके से निकाल सकते हो। ये इसका एक दूसरा यूज़ भी आप यहाँ ले सकते हो, वो ये यूज़ ले सकते हो कि आपने जो मोजा है ना इसको यहाँ पर पानी के छींटे देना है, क्योंकि देखो ये जो हमने स्टैंड है फ्रिज का इसमें काफ़ी धूल हो जाती है। हालांकि इस पर कुछ ज़्यादा ही धूल हो गई है, वो इसलिए हो गई है क्योंकि मेरा घर जो है फ्रेंड थोड़ा खुला है, आंगन वगैरह भी, तो उसमें क्या है काफ़ी धूल आती है, आंधी वगैरह चलती है तो बारिश के मौसम में नहीं आती, पर आंधी वगैरह या गर्मी में स्टार्ट हो रही है तो देखो धूल आना स्टार्ट हो गई है। तो मोजे को क्या करना है, आपको पानी से थोड़ी छींटे देने हैं, ऐसा नहीं डुबोक लेना है, ओनली छींटे देने हैं। और इस तरीके से जैसे मैं निकाल रही हूँ ना, इस तरीके से आप यहाँ इसको धूल को निकाल सकते हो। बहुत अपना जो ये स्टैंड है ये साफ हो जाएगा बिल्कुल भी। देख रहे हो आप, धूल हाथों में नहीं आ रही क्योंकि इसके अंदर का कचरा भी निकल गया और इसके ऊपर की भी हमने यहाँ सफाई कर ली। तो कैसा लगा आपको मेरा टिप्स फ्रेंड्स, मुझे वीडियो में ज़रूर बताना। सॉरी फ्रेंड्स, वीडियो में नहीं, कमेंट में जरूर बताना। यदि आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपना कीमती समय मेरे लिए देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए bye bye and take care.